नमस्कार दोस्तों, Garden Gyan चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूं। देखिए, आज मार्च का पाँच तारीख हो गया है और गर्मी बढ़ने लगा है। और ऐसे में दोस्तों मैं आपको दिखाऊंगा petunia का Summer variety, जो कि अभी से चलेगा आपका मई जून महीने तक। और सामने जो variety देख रहे हैं, ये वाला देखिए हीट रेजिस्टेंस वाला variety है और ख़ासकर इंडिया में Summer variety इसे माना जाता है। फूल का साइज आप देख सकते हैं छोटा रहेगा और पत्ता भी इसका छोटा आता है। जो रेगुलर petunia आता है उससे ये पत्ता देख सकते हैं आप छोटा है। और फूल दोस्तों बहुत देता है फूल, लेकिन लास्टिंग कम रहता है। जो रेगुलर वाला petunia रहता है वो लास्टिंग करता है दोस्तों आपका सात आठ दिन तक, लेकिन इसका फूल आपका मैक्सिमम तीन दिन तक रहता है। और देखिए फूल रेगुलर बनते रहते हैं, फूल का क्वांटिटी बहुत ज़्यादा आता है। और इसका सीड भी दोस्तों अगर आप लगाए हैं तो सीजन आने पर अपने आप गमले में उगाता है और बहुत इजी टू केयर plant है। और दोस्तों हीट रेजिस्टेंस और पानी कम भी देते हैं तो भी ये बर्दाश्त कर लेता है। इसका देख सकते हैं ये लाइट पिंक कलर है और ये वाला जो देख सकते हैं डीप पिंक है। इसका दो कलर मेरे पास है और भी कलर आता है, लेकिन ये वाला है मेरे पास। और इसके सीड से आप बहुत सारा बना सकते हो। अभी जो फूल देखिए मैच्योर हो गया है, उसका सीड पॉट बनेगा नीचे, उसको अगर आप लगाएंगे तो टाइम अभी भी है आपका जून महीने तक ये दोस्तों फ्लावरिंग करेगा और बहुत क्वांटिटी में रहता है, इसीलिए देखने में बहुत सुंदर लगता है। ये वाला देख सकते हैं petunia का आपका रेगुलर variety है। देखिए petunia स्टार बोलते हैं इसको, Star Petunia, और पिंक और वाइट स्ट्राइप में है। इसका देखिए यहाँ पे आपको दिखाऊंगा मैं, सीड पॉट सब बन रहा है। यहाँ पे देखिए ये सीड अगर आप रखेंगे तो सीड से बहुत अच्छे से ये हो जाता है, लेकिन ये अक्टूबर में डाला जाता है इसका सीड। अभी इसका टाइम ओवर हो गया है दोस्तों। और वो वाला Summer variety जो मैं दिखाया उसको आप अभी लगा सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं आप सीड पॉट सब ये फट रहा है और वहाँ से सीड निकल रहा है। ये ग्राउंड में ऑटोमेटिक गिर जाएगा दोस्तों और वहाँ पे आपका अक्टूबर नवंबर में फिर से plant उगा गया। इसे आप कलेक्ट करके रख सकते हैं, बहुत छोटा छोटा सीड रहता है। और देखिए एक एक ब्रांच में देखिए फूल लगातार यहाँ से यहाँ से खिलता हुआ ऊपर आ रहा है और ऊपर में फूल का साइज थोड़ा छोटा हो गया है, लेकिन अभी भी देखिए देखने में बहुत सुंदर लग रहा है, इसीलिए मैं इसे अपरूटेड नहीं कर रहा हूँ। और एक variety देखिए इसका मल्टीपेटल, मल्टीपेटल दोस्तों पिंक कलर में, इसका बाई कलर भी आता है। और इसमें भी देखिए अभी फूल ख़त्म होने लगा है, तो इसको भी निकालना पड़ेगा, अपरूटेड करना पड़ेगा। और फूल एक एक आ रहा है, इसीलिए मैं इसे भी रखा हूँ।
डबल पिटूनिया का एक डिमेरिट है दोस्तों, इसमें सीड पॉट नहीं बनता है, नहीं तो मैं कलेक्ट करके रखता और अगले साल फिर यहाँ से बनाता। और इसका सीड कैसे कलेक्ट करते हैं कोई कोई पूछे थे, लेकिन इसका जवाब देना मुश्किल है क्योंकि सीड पॉट भी नहीं बन रहा है दोस्तों। तो इसका ऑप्शन है आपको अक्टूबर में ये प्लांट ख़रीद के लाना होगा, नर्सरी में मिलता है पाँच सात रुपया में, और पिटूनिया डबल बोलने से वो दे देंगे। और इसका और एक आप कर सकते हैं काम दोस्तों, ऑनलाइन सीड मंगा के लगा सकते हैं आपका अक्टूबर में। ऑनलाइन बहुत सारे वेबसाइट में अवेलेबल हो जाता है ये। लास्ट में आपको और एक variety दिखा रहा हूँ, ये देखिए Wild petunia है, ये पर्पल कलर में, वाइट और पिंक तीनों कलर में आता है दोस्तों। और इसका फूल एक दिन ही लास्टिंग करता है, लेकिन ये Wild plant है। इसका पत्ता आप देख सकते हैं बहुत हार्ड और बहुत स्ट्रॉन्ग रहता है। ये वीड्स की तरह है और एक बार घर में आ जाता है दोस्तों तो आसानी से मरता नहीं है और बहुत तेज़ी से फैलता है। देखिए ये पॉट को ये कवर कर दिया है और इसमें बहुत हैवी फ्लावरिंग होता है। और ये भी दोस्तों देखने में उतना तो सुंदर नहीं लगेगा आपको, लेकिन ये भी बहुत ज़्यादा फूल देता है और रेगुलर फूल देता है। और इसका सीड पॉट एक गमले से दूसरे गमले पर ऑटोमेटिक उड़ के आज चला जाता है और वहाँ पे भी आ जाता है दोस्तों। और ये प्लांट आपका कटिंग से भी लगता है, इसका अगर आप कटिंग भी लगाते हो तो ये लग जाता है। ये बस शुरुआत है दोस्तों, समर में आप देखिएगा ये गमला भर जाएगा आपका फूलों से। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपके लिए उपयोगी होगा। और मैं यहाँ पे एक दो तीन चार variety का पिटूनिया आपको दिखाया। आ, फिर मिलते हैं और एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ, नए पौधों के साथ। नमस्कार।